जारी कर दी है। Tamradwaj Sahu जो है वो महासमुंद से चुनाव लड़ेंगे और सीधे हम उनसे बातचीत करने की कोशिश करेंगे। आ, फिर से पार्टी ने एक भरोसा दिया है, महासमुंद से चुनाव लड़ने जा रहे हैं, किस तरह के देखते हैं?
मैं सबसे पहले तो अपने पार्टी शीर्ष नेतृत्व को बहुत बहुत बधाई और शुभकामना देना चाहता हूँ। अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय मल्लिकार्जुन खड़गे जी को, आदरणीय सोनिया जी, आदरणीय राहुल जी, प्रियंका जी, वेणुगोपाल जी, हमारी स्क्रीनिंग कमेटी के मेंबर आदरणीय रजनी पाटिल जी, हमारे जनरल सेक्रेटरी सचिन पायलट जी, हमारे प्रदेश अध्यक्ष दीपक बैज जी, नेता प्रतिपक्ष चरणदास महंत जी, भूपेश बघेल जी, सबको बधाई देना चाहता हूँ कि उन्होंने फिर से टी एस सिंहदेव जी, एक बार उन्होंने सब मुझ पर विश्वास व्यक्त किया है, उसके लिए उन सबको धन्यवाद और आभारी हूँ। और महासमुंद की लोकसभा क्षेत्र की जनता को भी आश्वस्त करना चाहता हूँ कि आपसी सद्भाव, समभाव का वातावरण बनाकर, आपसी भाईचारा का वातावरण बनाकर जैसा वो चाहेंगे, जितना अच्छा से अच्छा काम होगा करेंगे। ऐसा कोई काम नहीं करूँगा जिससे महासमुंद लोकसभा क्षेत्र की जनता को सिर झुकाना पड़े। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि क्षेत्र की जनता की आकांक्षाओं के अनुसार काम करूँ।
और दुर्ग के बाद में महासमुंद का रुख किए हैं, कैसा रहेगा?
रुख नहीं किया हूँ, पार्टी ने आदेश दिया है, उसका पालन करूँगा।
जी, जिस तरह से बीजेपी कह रही है 400 पार करना दे रही है, किस तरह से रहेगा कांग्रेस का?
नारा देना उनका काम है, लेकिन जो नारा दे रहे हैं वो कभी भी संभव नहीं होगा, क्योंकि हमारे भारतवर्ष के आप सब चिंतन करेंगे, आज़ादी के बाद से जितने भी चुनाव हुए हैं, सिर्फ एक बार पंडित जवाहरलाल नेहरू तीसरे बार प्रधानमंत्री बने, उसके बाद आज तक कोई तीसरा बार प्रधानमंत्री नहीं बना है। ये हमारे भारतवर्ष के राजनीति के क्षेत्र की एक बात है। दो साल, चार साल, पाँच साल, अधिकतम दो टर्म दस साल। तो इस बार भी सत्ता परिवर्तन होगा, कांग्रेस गठबंधन की सरकार बनेगी।
Thank you. तो देखिए, Tamradhwaj Sahu थे, बता रहे थे कि किस तरह से वे चुनाव लड़ने जा रहे हैं, महासमुंद से ये चुनाव लड़ेंगे और इनका कहना है कि आ, कथनी और करनी में बहुत अंतर है। निश्चित रूप से इनका ये कहना है कि कांग्रेस विजयी होगी। News18 Chhattisgarh के लिए दुर्ग से मिथिलेश ठाकुर।
उधर कोरबा से ज्योत्सना महंत को टिकट दिया गया। उन्होंने कहा कि वो सरोज पांडे को चुनौती नहीं मानती।
मैं चुनौती नहीं समझती। जब प्रत्याशी बनाया जाता है और हम लोग लड़ते हैं तो विपक्ष और पक्ष ही लड़ता है, इसको मैं चुनौती कैसी, मैं नहीं मानती चुनौती।
किस तरह की रहेगी इस बार चुनाव, लोकसभा चुनाव को जीत और हार?
जिस तरह से रहती है उसी तरह से रहेगी। मैं भी एक आम महिला हूँ, लड़ूंगी अपने क्षेत्र में, जो मैंने किया है उसके उस पे, जो मेरे पिछली सरकार ने किया है उसके ऊपर में, और जो हम लोगों ने विकास किया है देश का, अपने क्षेत्र का, जो हमारी कांग्रेस सरकार ने किया है उसके ऊपर मैं लड़ूंगी।
इधर जांजगीर चांपा से कांग्रेस ने शिव डहरिया को टिकट दिया। उन्होंने कहा कि पार्टी ने जो भरोसा जताया उस पर खरा उतरेंगे।
शिव डहरिया हमारे साथ मौजूद है, पूर्व मंत्री हैं और जांजगीर चांपा से मैदान में उतर रहे हैं। सबसे पहले आपसे बात की थी तो आपने बताया था कि जांजगीर चांपा से आप तैयारी कर रहे हैं और अल्टीमेटली हालांकि आप कह रहे थे कि पार्टी टिकट देगी या नहीं देगी ये, लेकिन अब अल्टीमेटली टिकट मिल गई है, तो कैसी लड़ाई है आपको लगता है?
जी हाँ, देखिए, लड़ाई अच्छी रहेगी और आ, इस बार लोकसभा चुनाव में कांग्रेस का माहौल है छत्तीसगढ़ में। वैसे भी छत्तीसगढ़ हमारा कांग्रेस का गढ़ रहा है और जांजगीर जिला जो है हमारे किसानों का जिला है, हमारे अनुसूचित जाति जनजाति के भाइयों का जिला है, तो निश्चित रूप से वहाँ पर कांग्रेस को बहुमत मिलेगी।
सबसे पहले आपको दिखाया था कि आप सूची में जो है वो कौन-कौन सा संभावित नाम हो सकते हैं और अभी जो पहली सूची जारी हुई है पूरी की पूरी पूरे नामों पर जो है मुहर लगी है। और दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो शिव डहरिया का ऐसा दावा है कि सीटें बढ़ेंगी कांग्रेस की। अब देखना ये है कि बाकी की जो सीटें हैं उनको लेकर कब तक के नाम सामने आते हैं। ऐसा कहा जा रहा है कि इसको लेकर पेच फंसा हुआ है। कैमरा पर्सन मनीष के साथ ममता लांजेवार, News18 Chhattisgarh, रायपुर।
तो भरोसे पर खरा उतरने की बात कही जा रही है। दुर्ग लोकसभा से राजेंद्र साहू को मौका मिला है, उनके परिवार के साथ News18 ने बातचीत की।
लंबे इंतजार के बाद में कांग्रेस ने लोकसभा प्रत्याशी की घोषणा कर दी है। दुर्ग लोकसभा क्षेत्र से राजेंद्र साहू को मैदान पर उतारा गया है और आप देख सकते हैं हम राजेंद्र साहू जी के यहाँ पर निवास में बैठे हुए हैं। हालांकि वो नहीं है, लेकिन सारे परिवार में यहाँ के लोग मौजूद हैं। उनकी माँ मौजूद है, उनकी बड़ी भाभी मौजूद है, उनकी पत्नी मौजूद है, सभी और सभी खुशियाँ मना रहे हैं क्योंकि लंबा इंतजार था और सबसे बड़ी बात बहुत इंतजार करना पड़ा, लेकिन आज शिवरात्रि के दिन में एक बड़ी खुशी इनके घर में आई है। कैसा लग रहा है आज आपको?
आज ऐसे लग रहा है बहुत दिन बाद हम लोग को इतनी बड़ी खुशी मिली है।
जी, कितना इंतजार था और उम्मीद कैसी थी सबसे?
बहुत उम्मीद तो थी मिलेगा करके, लेकिन थोड़ा सा घबरा गए थे बीच में, लेकिन कांग्रेस जनों का आशीर्वाद रहा, वरिष्ठ लोगों का, तो इनके ऊपर अपना भरोसा जताया और इनको टिकट दिए हैं।
वर्षों से इंतजार कर रहे थे कि टिकट कोई मिलेगी और हम आ, जी चुनाव में उतरेंगे। कैसा लग रहा है इस बार, कितना विश्वास है आपको?
इस बार विश्वास है कि हम जीत हासिल करेंगे। <coughs>
ठीक है आंटी, आपको कैसा लग रहा है? बड़े दिन बाद टिकट मिली है, बड़े इंतजार के बाद टिकट मिली।
हाँ, बहुत दिन में मिलिस बाबू टिकट है।
हम्म,
हाँ, मोर बेटा खुशी है मोला और अच्छा जीते।
आज बड़ा प्रसाद मिला है, शिव जी ने प्रसाद दिया।
हाँ हाँ हाँ, भगवान प्रसाद दिसे आज महाशिवरात्रि के दिन मोर बेटा टिकट मिली से बहुत खुशी की बात है।
आज आप लोग पूजा कर रहे थे, पूजा करने के दौरान ये घोषणा हुई है, कैसा लगा कि शिव जी का बड़ा प्रसाद मिला?
हाँ हाँ, शिव बहुत अच्छा लगा। शिव जी ने बहुत बड़ी हम लोग को प्रसाद के रूप में दिए कि सांसद का टिकट मिला। उसी बीच में हमारी घोषणा हुई कि राजेंद्र साहू को टिकट मिला है।
और हम चाहते हैं कि वो भारी मतों से विजयी हो और अपने देश देश के लिए कुछ कर सके।
ठीक है, तो देखिए परिवार में काफ़ी उत्सव का माहौल है क्योंकि बड़े इंतज़ार के बाद में Congress ने ये लिस्ट जारी की है और राजेंद्र साहू जो युवा नेता कहलाते हैं उनको टिकट दी गई। उनको पूरा विश्वास है कि इंतज़ार का फल मीठा होता है। उसी तरह से निश्चित रूप से देर से आए दुरुस्त आए और निश्चित रूप से इस लोकसभा चुनाव में उनको जीत हासिल होगी। News18 Chhattisgarh के लिए दुर्ग से मिथिलेश ठाकुर।